हेलो एवरीवन, आप सभी को रेमो का नमस्कार। SSC CGL 2023 tier one exam अब बहुत ज़्यादा दूर नहीं रह गया है। 14 जुलाई से ये परीक्षाएँ शुरू हो रही हैं टीयर वन की, और आशा करता हूँ कि आप लोग अपनी तैयारी में अब धार लगा रहे होंगे, और तैयारी में जो धार है वो लगती है मॉक टेस्ट देने से। तो आखिर मॉक टेस्ट कहाँ से देना चाहिए, कैसे देना चाहिए, ये जानना बहुत ज़रूरी है, और कब से देना चाहिए। तो सबसे पहले तो मॉक टेस्ट अब बिना देरी के देना शुरू कर दीजिए, क्योंकि एग्जाम में अब दो महीने ही बचे हैं एक तरह से। आज सात मई है, चौदह जुलाई आने में वक्त बिल्कुल नहीं लगेगा। तो मॉक टेस्ट के लिए आखिरी समय तक प्रतीक्षा नहीं करनी है। आपको मॉक टेस्ट शुभ दिन आज ही है, आज से देना शुरू कर दो अगर अभी देना शुरू नहीं किया है, वरना लेट हो जाएगा। मॉक टेस्ट कैसे दें? सबसे पहले आप ऑल इंडिया जो मॉक्स होते हैं वीकेंड में कई सारे जगहों पर कराए जाते हैं, और हम लोग Examo भी सुपर मॉक्स कराता है हर वीकेंड में, सैटरडे संडे को लाइव मॉक्स होते हैं। तो आप हमारे ऑल इंडिया सुपर मॉक्स को भी दे सकते हैं। ये फ्री है और बहुत ही रेलेवेंट मॉक्स हैं आपके एग्जाम के लिए। प्रीलिम्स टीयर वन इस बार क्वालिफाइंग है, सभी को पता है, पिछली बार भी क्वालिफाइंग था, लेकिन बहुत अंतर है पिछली बार और इस बार में। अंतर ये है कि इस बार वैकेंसीज कम होने की वजह से प्री में उतने ज़्यादा लोगों को नहीं लिया जाएगा जितने लोग पिछली बार लिए गए, तो कट ऑफ नेचुरली इस बार हाई होगी, और अगर आप प्रीलिम्स नहीं निकाल पाए तो मेंस देने का मौका भी नहीं मिलेगा। इसलिए प्री को हल्के में नहीं लेना है, बहुत ही सीरियसली प्री को देना है। दूसरा एक चीज़ आप समझो, अगर आप प्री में अच्छा स्कोर कर रहे होंगे तो आपको पता होगा आपका सिलेक्शन होना है होना है, तो आप फ्री माइंड से मेंस की तैयारी में तुरंत लग जाओगे। लेकिन जो लोग बाउंड्री लाइन पे होते हैं वो बेचारे पढ़ ही नहीं पाते हैं, क्योंकि वो कंफ्यूज होते हैं कि मेरा होगा या नहीं होगा। आप उस स्थिति में ना रहें, आप इतने नंबर लेके आ जाओ, मॉक टेस्ट इतना बढ़िया से दो कि आप एक्चुअल एग्जाम में इतने बढ़िया नंबर ले आओ कि आपको ये कंफ्यूजन ना हो। तो इस वीडियो लेसन में मैं आपको बताऊंगा कि भाई all India free super mocks आप कैसे दे सकते हैं, या कोई भी मॉक टेस्ट आप कैसे दे सकते हैं, क्या प्रोसेस है। और मैं इसको शुरू करूं, आपको थोड़ी स्ट्रैटेजी बताऊं, उसके पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आखिर ये जो all India free super mocks हम करा रहे हैं अभी सीजीएल टीयर वन के लिए, वो आप कैसे दे सकते हैं। तो पहले वो प्रोसेस देख लेते हैं अगले एक मिनट में। सबसे पहले आपको सुपर मॉक्स की वेबसाइट जो सुपर मॉक्स डॉट कॉम है, यहाँ लॉगिन करना है, या फिर आप सुपर मॉक्स मोबाइल ऐप जो एंड्रॉयड ऐप है उसको डाउनलोड करके उसको लॉगिन कर लीजिए। अगर आपने पहले लॉगिन नहीं किया हुआ है तो आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, साइन अप कर सकते हैं, और साइन अप करने के बाद उसी अकाउंट से लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद जब आप जाएंगे तो एक यहाँ टैब मिलेगा आपको मॉक टेस्ट का ऊपर, और ये जो मॉक टेस्ट का टैब है इसमें यहाँ पर एक दिखेगा एसएससी फुल एक्सेस।
Tier one plus tier two based on new pattern, ऐसे करके एक फुल एक्सेस करके आपको एक इस तरह का कोर्स डिस्प्ले होगा। आपको पहले मॉक टेस्ट पे क्लिक करना है। ये दूसरा स्टेप है कि ये एसएससी फुल एक्सेस पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जब आप अंदर आएँगे, वही एसएससी फुल एक्सेस पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो नीचे फ्री कंटेंट करके एक टैब दिखेगा और उसके भीतर आपको ऑल इंडिया सुपर मॉक्स दिख जाएँगे और यहाँ पर आप क्या करोगे, अटेम्प्ट टेस्ट पे आप क्लिक करोगे और आप टेस्ट दे सकते हैं। ये मॉक टेस्ट हर वीकेंड में अभी डाले जा रहे हैं। शनिवार और रविवार को आप इनको दे सकते हैं। ये लाइव मॉक्स हैं और इनका जो परिणाम है वो आप देख सकते हैं कि कैसा रहा। अगर आप मोबाइल ऐप से देना चाहते हैं तो सेम प्रोसेस है। वहाँ पर आपको एक बॉटम में मोबाइल ऐप में टैब मिलेगा मॉक टेस्ट, उस पर क्लिक करिए, फिर एसएससी फुल एक्सेस पे जाइए और फिर आपको फ्री कंटेंट्स में ऑल इंडिया सुपर मॉक्स दिख जाएँगे और आगे अटेम्प्ट टेस्ट दिख जाएगा। सैटरडे संडे यहाँ अटेम्प्ट दिखता है, उसके बाद ये लॉक हो जाता है क्योंकि लाइव टेस्ट है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको सभी को ध्यान रखनी है। अब मैं आता हूँ स्ट्रैटेजी पार्ट पर कि भाई मॉक टेस्ट कैसे देना चाहिए। मॉक टेस्ट देने के पहले देखो कुछ बातों का विशेष ख्याल आप सभी को रखना है। सबसे पहले तो जब भी आप कोई भी मॉक टेस्ट देने जाएँगे तो आप 100% सीरियस रहेंगे, सिंसियर रहेंगे। इसका मतलब क्या होता है कि मॉक टेस्ट को ऐसे मत ट्रीट करो कि मॉक टेस्ट देने बैठ रहे हैं, नींद आ रही है, मन लग नहीं रहा है, बस ज़बरदस्ती जाके मॉक टेस्ट दे रहे हैं कि हाँ ठीक है बाद में सबमिट कर देंगे फिर सोल्यूशन देख लेंगे। नहीं, इसके लिए मॉक टेस्ट नहीं देना है। आपको मॉक को 100% एक्चुअल एग्जाम की तरह बहुत सिंसियरली देना है। एक राइट एम्बियंस एटमॉस्फेयर में देना है, जहाँ डिस्टर्बेंस ना हो वहाँ बैठिए और बिल्कुल उस माइंडसेट से बैठिए जैसे एक्चुअल एग्जाम में आप बैठोगे। इस तरह का लेजी एटीट्यूड लेके मॉक टेस्ट नहीं देना है। 100% सिंसियरिटी के साथ मॉक टेस्ट आपको देना है। तो आप ऐसा करो कि भाई मॉक टेस्ट जब देना है तो एक घंटे पहले से थोड़ा सा उस जोन में आप रहो। ये नहीं कि मोबाइल में बैठ के सोशल मीडिया चेक कर रहे थे, इंस्टाग्राम घूम रहे थे, टेलीग्राम घूम रहे थे और एकाएक पहुँच गए मॉक टेस्ट देने। नहीं, वो दिमाग को आप उस तरह से शांत रखें, थोड़ा स्पेस दें उसको कि आप मॉक टेस्ट रेडी हो, आपके दिमाग में हो कि भाई मैं एक मॉक टेस्ट दे रहा हूँ, इसमें मुझे हंड्रेड परसेंट सीरियसली देना है। दूसरा, इस मॉक टेस्ट को वन सिटिंग में दें। वन सिटिंग का मतलब भाई एक्चुअल एग्जाम में आप दो सिटिंग नहीं मिलती है मॉक देने के लिए। एक्चुअल एग्जाम में तो आप सब कुछ बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाते हो कि टॉयलेट वायलेट पहले कर लिया, मस्त चकाचक कि बीच में कहीं टॉयलेट ना लगे, पानी भी ज़्यादा नहीं पीते हैं, घूट घूट पीते हैं कि बीच में ना लग जाए पेशाब, वरना स्कोर ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही मॉक में करना है ना, बीच में उठ के क्यों भाग जाओ, ठीक है, पॉज करके मॉक भाग गए वापस आके करेंगे। ये सब थोड़ा आपके एटीट्यूड को बिगाड़ेगी। सुविधा हो तो भी मत लो, आपके पास सुविधा है इस मॉक टेस्ट में बीच में उठ के जाने की, पॉज टेस्ट का ऑप्शन भी कई बार मिल जाता है, ठीक है। लाइव लाइव में आपको नहीं मिलेगा ऐसा मौका, लाइव मॉक है, ठीक है।
तो मत उठो बीच में एक सिटिंग में करने का, देखो बिल्कुल सिंसियरली करो, आप अपने घर वालों को भी बता दो कि भैया मैं मॉक टेस्ट देने जा रहा हूँ, मुझे बहुत सिंसियरली करना है और डिस्टर्ब नहीं करेंगे आप बीच में, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखना कि कोई भी मॉक देने के पहले एक प्लान और एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, राइट। स्ट्रैटेजी और प्लान कैसे समझ सकते हैं हम? स्ट्रैटेजी और प्लान बेसिकली बेस्ड होता है आपके प्रीवियस एक्सपीरियंसेस पे। प्रीवियस एक्सपीरियंस का मतलब लेट्स से आपने पहले मॉक दे रखा है तो आपको अपने वीक एरियाज, स्ट्रॉन्ग एरियाज पता है, राइट, कि भाई मेरे वीक एरियाज क्या हैं, मेरे स्ट्रॉन्ग एरियाज क्या हैं। तो उसके बेसिस पे एक बेसिक स्ट्रैटेजी और फ्रेमवर्क दिमाग में होना चाहिए कि लेट्स से मैं इस सो एंड सो टॉपिक में बार-बार गलतियां करता हूं तो मैं इस सो एंड सो टॉपिक के क्वेश्चन को राउंड टू में करूंगा, मार्क फॉर रिव्यू करूंगा, बाद में करूंगा। मैं सो एंड सो टॉपिक में बहुत स्लो क्वेश्चन को सॉल्व करता हूं तो मैं राउंड टू में करूंगा। ये सो एंड सो टॉपिक मेरा बहुत स्ट्रांग है तो मैं इसको पहले करूंगा, कॉन्फिडेंस बूस्टर होगा मेरे लिए, ठीक है। मैंने पिछले मॉक टेस्ट में इस तरह की सिली मिस्टेक करी थी तो दिमाग में ये मैसेज देना है कि इस बार मुझे उस तरह की सिली मिस्टेक नहीं करनी है। तो एक तरह से बेसिक प्लान और स्ट्रेटजी होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि सेक्शंस का ऑर्डर क्या है, भाई मुझे किस ऑर्डर में एग्जाम देना है, ठीक है। जैसे आपका ऑर्डर हो सकता है, मान लिया कि आप जीए दे रहे हो, फिर आप रीजनिंग दे रहे हो, फिर आप इंग्लिश दे रहे हो, फिर आप मैथ्स दे रहे हो, right. And any any other order, जो आपका एक अपना ऑर्डर है तो वो सेक्शन का ऑर्डर प्री डिसाइडेड होना चाहिए। ये नहीं कि वहां जाएंगे वहीं डिसाइड करेंगे, बिल्कुल भी नहीं। आपका सेक्शन ऑर्डर भी होना चाहिए और आपका एक टाइम टारगेट भी होना चाहिए, राइट। टाइम टारगेट का मतलब क्या होता है कि एक रफ आइडिया हो कि भाई मुझे कितने कितने मिनट इस सेक्शन पे देने हैं, ताकि लेट से किसी सेक्शन में अगर बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है तो आप वो सेक्शन स्किप करो, दूसरे सेक्शन में मूव कर जाओ। मतलब कि लेट से जीए है, अब जीए में आपने डिसाइड कर रखा है कि मुझे पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं देने हैं तो नहीं देने हैं, ठीक है। तो जीए में टाइम वेस्ट नहीं करना है, जो आएगा वो आएगा, जो नहीं आएगा उसको हम या तो छोड़ देंगे या तुक्का मारेंगे, जो भी करेंगे, लेकिन हम बहुत ज़्यादा सवालों पे अटक नहीं सकते हैं क्योंकि मुझे ज़्यादा टाइम इन सेक्शंस पे देना है। रीजनिंग और मैथ्स टाइम टेकिंग होते हैं, ठीक है। तो एक बेसिक टाइम डिवीजन आपके दिमाग में होना चाहिए कि मुझे जीए में लेट से पाँच मिनट देना है, इंग्लिश में मुझे लेट से दस मिनट देना है, पंद्रह मिनट हो गया, और बाकी मेरे पास बचे पैंतालीस मिनट, वो पैंतालीस मिनट में जीए और इसमें डिवाइड करूंगा, या इंग्लिश मुझे दस मिनट में देना है, या जीए मुझे पाँच मिनट, मतलब दस से पंद्रह, जो भी आपका कन्वीनियंस हो। कुछ लोग इंग्लिश आठ मिनट में करते हैं, कुछ लोगों को भले ही इंग्लिश वीक होता है उनको टाइम ज़्यादा लगता है। तो depending on this you should have a time framework also कि भाई मैं इतना ही टाइम राउंड वन में सब्जेक्ट को देने वाला हूं और राउंड टू में फिर मैं देखूंगा अगर टाइम बचेगा मेरे पास तो, ठीक है। तो ये टाइम टारगेट है।
एक्यूरेसी का भी ख्याल रखो। एक्यूरेसी इसलिए कि भाई बहुत ज़्यादा तुक्का पुक्का मत मारो। कई लोग होते हैं दशमलव पाँच पाँच नंबर से अटक जाते हैं, दशमलव एक नंबर से एग्जाम में अटक जाते हैं, बहुत दुख होता है उनको क्योंकि वो फर्जी तुक्का मारा है, गलत हो गया। तो एक्यूरेसी पे ख्याल रखो। खैर एग्जाम में कैलकुलेटेड रिस्क लेना भी ज़रूरी है। जैसे जीएस है, अब जीएस में आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो सकते, तो आप वहाँ कैलकुलेटेड रिस्क लीजिए, ऑप्शन एलिमिनेट करके लगाइए। इंग्लिश में भी कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जहाँ पर दो ऑप्शंस में कंफ्यूजन होता है, वर्ड्स हैं, बहुत सिमिलर मीनिंग है उनकी, समझ में नहीं आ रहा है क्या लगाएँ नहीं लगाएँ, तो वहाँ भी आप तुक्के लगा सकते हो क्योंकि वो कैलकुलेटेड रिस्क है आपका। लेकिन तुक्के हमेशा <clears throat> मैं सजेस्ट करता हूँ कि कभी भी ऐसी सिचुएशन में मत मारिए। लेट से आपके दो ऑप्शंस हैं ए और बी, जो आपने आपने सी और डी ऑप्शन, चार ऑप्शन थे मान लिया, और आपने ए और सी एलिमिनेट कर दिया। अब बी और डी में से कुछ सही है, बट बी और डी में से क्या सही है ये अब यहाँ पर अगर आप तुक्का लगाने जाओगे तो ऐसा नहीं है कि आपको दोनों इक्वली करेक्ट लग रहे हैं और आपने तुक्का मार दिया, नहीं, आप किसी भी तरह से इसका वेटेज साठ परसेंट करिए और इसका चालीस परसेंट करिए तब भी लगाइए। भाई ठीक है, दो ऑप्शन है, मुझे दोनों सही लग रहे हैं, लेकिन आपको ज्यादा सही क्या लग रहा है? <clears throat> तो कोई ना कोई रीजनिंग के साथ अगर आप किसी को बोल सकते हो कि यार ये साठ परसेंट लग रहा है, चालीस लग रहा है, आप साठ वाले को तब लगा सकते हो। तो तुक्के ब्लाइंड नहीं होने चाहिए, कैलकुलेटेड गेसेस होते हैं। There should be a framework. अगर मैं फिफ्टी फिफ्टी हूं बी और डी में, मैं नहीं, मैं नहीं लगाऊंगा तुक्का until I am sixty forty. Even आप सिक्सटी फोर्टी हो तब भी हो सकता है आप गलत हो जाओ, <clears throat> क्योंकि आप हंड्रेड परसेंट तो श्योर नहीं हो, but still you have a reason to believe कि बी मेरा ज्यादा करेक्ट होने की संभावना है, तो आप बी के साथ चले जाइए। ठीक है, तो इस तरह से आप कैलकुलेटेड रिस्क ले सकते हो। मैथ्स में रिस्क लेने का कोई मतलब नहीं है, रीजनिंग में रिस्क लेने का कोई मतलब नहीं है, आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है वाला गेम है। जीए में थोड़े बहुत तिकड़म लगा सकते हैं, इंग्लिश में भी थोड़े बहुत तिकड़म आप लगा सकते हैं। एक्यूरेसी का खास ख्याल रखें, बहुत ज़्यादा गलत मैथ्स और रीजनिंग में तो नहीं ले सकते हो आप। इंग्लिश में गलतियां होती ही होती हैं थोड़ी बहुत, जीए में भी गलतियां होती ही होती हैं, तो वहाँ पर ठीक है इस तरह से ही तुक्के मारो, ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट तुक्का मार के आगे, एक्यूरेसी का ख्याल रखिए। एक और चीज़, लेट्स से आप पेपर दे रहे हैं मॉक टेस्ट, और मॉक टेस्ट के बीच में ऐसा हुआ कि आपको लगता है कि आपका पेपर अच्छा नहीं जा रहा है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि उस मॉक टेस्ट को वहीं छोड़ देते हैं। हमारा ब्रेन ना खराब परिस्थितियों से डील ही नहीं करना चाहता है, वो कहता है चॉइस है तो अवॉइड करो। अब मॉक टेस्ट में तो आपको पता ही है कि भाई अगला मॉक टेस्ट भी है, तो जैसे ही परिस्थिति खराब होगी, मान लिया तीस मिनट के बाद तुम्हें लगता है कि अच्छा मॉक जा नहीं रहा है, स्कोर अच्छा आना नहीं है, तो वो मॉक टेस्ट वहीं छोड़ देते हैं, कहते हैं अब अगला देंगे तमीज से। ये कभी मत करना। ये वो मौके हैं जब आप देख रहे हो कि आप पेपर दे रहे हो और पेपर में चीजें आपके हिसाब से नहीं जा रही हैं, तो भी कैसे लड़ना है अंत तक।
ये एबिलिटी आपको तभी मिलेगी जब आप फाइट मारोगे, जब आप बीच में मैदान छोड़ के नहीं भागोगे। तो ये अपने दिमाग में बिठा लो कि मॉक टेस्ट दे रहे हैं, मॉक कितना भी खराब होने लगे बीच में, मैं इसको एक्चुअल एग्जाम मान के चलूँगा कि भैया यही मेरा एग्जाम है, मुझे देना ही देना है अंत तक। तो वहाँ से क्या बेहतर हो सकता है वो करने की कोशिश करूँगा। कैसे मैं अपनी नब्ज पर काबू पाकर, अपने इमोशंस पे काबू पा पाकर भी उस एग्जाम को मैं कंप्लीट करूँगा। उस मोमेंट से जो टाइम चला गया वो तो चला गया, गहरी सांस लो और फिर करना शुरू करो। आखिरी मोमेंट तक फाइट करने की आदत मॉक से ही डालनी है। कोई भी मॉक बीच में अधूरा छोड़कर नहीं सबमिट करना है, क्योंकि आपको लगता है अगला मॉक तो है ही है। क्यों नहीं, ये एटीट्यूड पैदा ही नहीं करना अपने अंदर। मॉक को भी असली एग्जाम की तरह लड़ाई लड़के लेना है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। यहाँ पर मैंने लिख दिया don't give up, don't give up. अब इसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, और वो है मॉक खत्म हो गया, मॉक की एनालिसिस करिए। एनालिसिस करने में शुरुआत में खूब टाइम दो एनालिसिस में, ताकि आपको समझ में आए, आपको अपना अटेम्प्ट पैटर्न समझ में आए, आपको अपना मिस्टेक पैटर्न समझ में आए, आपको ये समझ में आए कि जिन सवालों में आपने बहुत ज़्यादा टाइम लिया वो क्यों लिया, ठीक है। तो आपका एनालिटिक्स में, जैसे सुपर मॉक्स के एनालिटिक्स में कंपैरिजन है कि आपने किस सवाल को लगाने में कितना टाइम लिया और टॉपर ने कितना लिया, तो एक कंपैरिजन करते चलो, ठीक है। एवरेज टाइम लोगों ने कितना लिया, तो जिन सवालों में आपके द्वारा लिया गया समय अगर उस एवरेज टाइम से, जो एवरेज टाइम लोगों ने उस क्वेश्चन को सॉल्व करने में लिया उससे ज़्यादा है, then there is a point to see कि क्यों मैंने ज़्यादा टाइम लिया, कहाँ मेरी कमी थी, मेरी अप्रोच में प्रॉब्लम थी या मेरी स्पीड में प्रॉब्लम थी, जो भी है उसको समझिए, ठीक है। एक और चीज़ एनालिसिस जब भी करिए तो आप एक डायरी बनाइए या नोटबुक बनाइए, DOM, जिसको हम बोलेंगे डायरी ऑफ मिस्टेक्स। जो भी पेपर में आपने क्वेश्चन किए और वो गलत हो, किसी भी सब्जेक्ट से हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस क्वेश्चन को नोट करिए डायरी ऑफ मिस्टेक्स में। हमारी गलतियों में हमेशा एक पैटर्न होता है, सबकॉन्शियस पैटर्न होता है, सिली मिस्टेक्स होती हैं बार बार, वो एक पैटर्न होता है। मिस्टेक्स हमेशा एक पैटर्न में होती हैं। जब आप प्रेशर सिचुएशन में होते हो तो ऐसी गलतियाँ बार बार होंगी। उन गलतियों को अगर मैं एक बार लिख लूँ, एक डायरी में एक जगह बना लूँ, तो अगर मैं उसको बार बार देखता रहूँगा कि हाँ ये गलती मुझसे बार बार हो रही है, तो ये काफ़ी गहरा मैसेज सबकॉन्शियस तक जाता है। और आप प्रेशर सिचुएशन में भी वो एक मेमोरी रहती है उसके पास कि यार हम इस तरह से गलती करते हैं, तो वो गलती कम होने लगती है अपने आप। सिर्फ ये ज्ञान होने से कि मैं किस तरह की गलतियाँ करता हूँ, आपकी गलतियाँ अपने आप कम हो जाती हैं। तो डायरी ऑफ मिस्टेक्स बनाइए, इसमें हर वो क्वेश्चन जो आपने गलत किया है, अटेम्प्ट किया गलत हो गया, वो इस डायरी ऑफ मिस्टेक्स में जाना चाहिए। और इसको आप हर हफ्ते खोल के देखिए, हर मॉक टेस्ट देने के पहले डायरी ऑफ मिस्टेक्स को एक बार खोल के देखना है कि मैंने किन किन क्वेश्चंस में गलतियाँ करी और क्यों करता हूँ मैं ये गलतियाँ, और ये गलतियाँ आगे से मुझे नहीं करनी है। इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। एनालिसिस को बहुत अच्छे से करिए, नॉन अटेम्प्टेड क्वेश्चन को देखिए कि क्यों अटेम्प्ट नहीं कर पाए, अटेम्प्टेड क्वेश्चन में रॉन्ग को देखिए, जो आपने अटेम्प्ट भी किए उनको भी देखिए कि क्या उसमें बेहतर सोल्यूशन पॉसिबल था जो आप नहीं कर पाए। इस पूरे प्रोसेस से आपको बहुत फ़ायदा होगा। और मॉक टेस्ट ज़रूर दीजिए, देना ही चाहिए। प्री के पहले कई लोग पूछते हैं कितने मॉक टेस्ट दें, या जितने ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दे सकते हो आप दो, लेकिन ऑल इंडिया फ्री मॉक जो है सुपर मॉक्स जैसे करा रहा है, ये तो मिस करना ही नहीं है। इसमें ना तो आपको एक रुपये देनी है, बस आपको मॉक टेस्ट देना है। तो all India free super mocks ज़रूर दीजिए। साथ ही साथ <clears throat> हमारी पेड मॉक टेस्ट सीरीज़ भी लॉन्च होने वाली है, ठीक है, और जो मैं अनाउंस करूँगा आपको सारी डिटेल आके बताऊँगा, और उसको भी ज़रूर ज्वाइन करें और अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए। मॉक टेस्ट देना आपकी तैयारी का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, अच्छे से करिए। मैंने आपको प्रोसेस बता दिया है कि किस तरह से सुपर मॉक्स एक्सेस करना है। आप जो <clears throat> ऑल इंडिया मॉक हमने अभी कल लॉन्च किया था फ्री मॉक, वो आज एक्टिव है, तो प्लीज़ उसको जाइए <clears throat> और अटेम्प्ट करिए, ठीक है। तो ऑल इंडिया सुपर मॉक्स 4 जो है ये हमारा लाइव है और एक्टिव है। आज संडे है, आज एक्टिव रहेगा, तो अटेम्प्ट कर लीजिए इसको आज। सुपर मॉक्स 4 को, ऑल इंडिया सुपर मॉक्स 4 को ज़रूर दीजिए, 100% इसको आज ही दीजिए, ठीक है, आज ही दीजिए। और इसके बाद हर वीक ये मॉक टेस्ट आते रहेंगे और आप इनको दीजिए। एक और बहुत अच्छी बात है कि इस बार हम लोग क्या करने वाले हैं कि जो ये सुपर मॉक्स 4 करा रहे हैं, ऑल इंडिया सुपर मॉक्स 4, इसका वीडियो सोल्यूशन भी हम लोग करा रहे हैं, ठीक है। तो जैसे ये मॉक आज ख़त्म हो जाएगा तो कल हमारी टीम हर टीचर अपने अपने सब्जेक्ट्स का सुपर मॉक्स का वीडियो सोल्यूशन भी करा देंगे, ताकि आपको देखने को मिले कि भाई टीचर्स की अप्रोच क्या है सुपर मॉक्स को लेके, कि किस तरह के सवाल हैं, कैसे करना चाहिए। तो ये भी एक फीचर आपको इस मॉक टेस्ट में मिल रहा है कि इसका जो कंप्लीट वीडियो सोल्यूशन है वो भी हमारी टीम कल करवाएगी यूट्यूब पर। तो Examo यूट्यूब चैनल पर आप वीडियो सोल्यूशंस को भी देख सकते हैं, ठीक है। तो बहुत बहुत शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आशा करता हूँ कि आप सुपर मार्क्स देंगे और आपकी तैयारी सुपर हो जाएगी। Thank you so much, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर।